आज का यह वीडियो एक इलेक्ट्रिशियन से लेकर इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर, electrical engineer तक सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो के अंदर यहाँ पर जो भी सभी आपको electrical pole में पार्ट्स दिख रहे हैं, इन सभी पार्ट्स के नाम और इनका function क्या है, इनका पोल में क्या यूज है, इसके ऊपर बात करने वाले हैं। तो बिना ज्यादा देरी करे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपको एक इमेज दिख रही है, इस इमेज के अंदर यहाँ पर आपको एनिमेटेड पोल्स और एनिमेटेड डिवाइस है, इनकी फोटो दिख रही है। लेकिन इसी के साथ में यहाँ पर आपको इन सभी की रियल इमेज दिख रही है कि आखिर रियल में ये डिवाइस कैसे दिखता है। जैसे हम स्टार्ट करते हैं इस फर्स्ट डिवाइस से, तो यह जो फर्स्ट उपकरण दिख रहा है इसे बोला जाता है insulator. तो आपको पता होना चाहिए insulator के मुख्य दो काम होते हैं पोल्स में। एक हो गया हमारे कंडक्टर को सेपरेट करना, मतलब जो हमारा डेड पार्ट है जहां पे हमारा करंट फ्लो नहीं होना चाहिए, जैसे ये जो पोल है इस पोल पर हमारा करंट फ्लो नहीं होना चाहिए, तो इस पोल और कंडक्टर को सेपरेट रखना पहला काम insulator का हो गया। दूसरा काम होता है हमारे कंडक्टर को होल्ड रखना, उसको एक पोजीशन में स्थिर रखना। तो पहले पार्ट insulator का आपको काम पता चल गया। इसके बाद में सेकंड पार्ट कौन सा है, तो यहाँ पर जो ये सेकंड पार्ट आपको दिख रहा है ये है दोस्तों Primary wire. आपको ध्यान रखना है कि हमारे जो टावर होते हैं, जो पोल्स होते हैं, इसके अंदर जनरली दो टाइप की वायरिंग जा रही होती है। एक होता है जिसे हम Primary wire बोलते हैं और सेकंड होता है जिसे हम secondary wire बोलते हैं। अब आखिर ये प्राइमरी और secondary wire क्या है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों जनरली जो पोल्स होते हैं ना, इसमें जो ऊपर की साइड में जो मेन wire चल रहे होते हैं उसे बोलते हैं हम Primary wire. लेकिन इसी के साथ में आप अधिकतर पोल्स में देखोगे कि नीचे की साइड में एक अलग से wire को बांध के रखा है, wire अलग से जा रहा है। तो यह जो नीचे की साइड वाले wire होते हैं इसे बोलते हैं हम secondary wire. अब जो ये Primary wire होते हैं इसके अंदर हमारे हाई वोल्टेज होता है, जैसे 33 केवी होता है, कभी 11 केवी होता है। ये क्या होता है, ये हमारे एक टावर से दूसरे कॉलोनी में जा रहे होते हैं। और इसके अलावा जो नीचे हमारा जो secondary wire होता है यह हमारे डिस्ट्रीब्यूशन के काम आता है। मतलब कि जो Primary wire है ना, इस Primary wire से ही फेस लेकर एक बीच में transformer लगा दिया जाता है। यहाँ पर आपको एक transformer दिख भी रहा होगा, तो यहाँ पर एक transformer लगा दिया जाता है। तो Primary wire से हमारा एक फेस लिया, transformer लगाया, transformer ने क्या किया, वोल्टेज को कम किया, तो वोल्टेज जो कम हो गए वो वोल्टेज कम हो गए हमारे secondary wire में। और फिर secondary wire की मदद से हम हमारे डिस्ट्रीब्यूशन कर लेते हैं हमारी कॉलोनी के अंदर, हमारे एरिया के अंदर। तो आपको दोनों का काम पता चल गया। Primary wire होता है हमारा एक तरह का मेन लाइन wire जो आगे दूसरी कॉलोनी में भी जा रही होती है, दूसरी कॉलोनी में भी सप्लाई दे रही होती है। लेकिन जो secondary wire होता है वो हमारा मेन डिस्ट्रीब्यूशन के काम आता है। इसके बाद दोस्तों ये जो थर्ड पार्ट है इसका क्या नाम है और क्या काम है, तो इसको बोलते हैं दोस्तों हम crossarm. अब ये crossarm क्या है, तो दोस्तों crossarm एक काफी इंपॉर्टेंट हिस्सा है पोल्स के पार्ट्स में। इसका काम होता है दोस्तों, जैसे कि हम सभी को पता है हमारे जो ये पोल होगा, इस पोल पे हमें कई सारे wire को हैंग करना होता है। तो कई सारे wire को हम कैसे हैंग करेंगे, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, crossarm लगा देते हैं। जैसे ये पोल्स है, इस पोल पर हम इस तरीके का crossarm लगा देते हैं और फिर बाद में इस crossarm पर हम insulator को लगा देते हैं और फिर इस insulator के ऊपर हम wire को कैरी करते हैं। crossarm का काम क्या है, तो crossarm को इसलिए लगाया जाता है ताकि हम एक पोल से बिल्कुल व्यवस्थित तरीके से काफी wire को हैंग कर पाए और उनको एक दूसरे से दूर भी रख पाए। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट आपको ये फोर्थ पार्ट दिख रहा होगा, इसका क्या नाम है? तो इसका नाम होता है दोस्तों कट आउट। दोस्तों आपको यहाँ पे सभी के पार्ट्स के नेम के साथ साथ उनके function भी याद रखना इसलिए जरूरी है क्योंकि कई बार इंटरव्यू में आपसे ऐसे पूछा जा सकता है कि आखिरकार पोल्स के अंदर कटआउट का क्या काम है। तो अगर आपको अभी याद रहेगा कि कटआउट पोल्स के अंदर मैंने इस जगह देखा था तो इसका क्या काम है, तो आप इंटरव्यू में आसानी से बता पाओगे। तो अभी हम कटआउट के काम की बात करें तो कटआउट का function होता है दोस्तों, इसे कई बार पहली बात तो कटआउट भी बोलते हैं, कहीं पर इसे cut out fuse भी बोलते हैं। तो cut out fuse या कटआउट का काम यही है कि कभी अगर हमें जो सप्लाई है, जो सप्लाई आगे हमारे transformer में जा रही है, फिर transformer से डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में जा रही है, इस पूरी सप्लाई को अगर हमें रोकना है तो वो किससे रोका जाता है, वो हमारे इस कटआउट से रोका जाता है। कटआउट के मुख्य दो काम होते हैं दोस्तों, आपको पता होना चाहिए। कटआउट का एक तो काम होता है, जैसे इसको पता चल रहा है कट आउट, मतलब कि एक तरह से स्विच का काम है, यानी हम बंद करना चाह रहे हैं सप्लाई को, काटना चाह रहे हैं तो यहाँ से कट आउट कर सकते हैं। सेकंड चीज होती है कटआउट का काम, इसमें एक फ्यूज भी लगा रहता है। तो फ्यूज का काम क्या है, फ्यूज का काम है प्रोटेक्शन का। कभी ओवरलोड हो गया, शॉर्ट सर्किट हो गया, तो ये हमारा फ्यूज ब्लो हो जाएगा, फ्यूज हमारा उड़ जाएगा, तो हमारी आगे सेफ्टी मिल जाएगी। इसके बाद में दोस्तों हम ये फिफ्थ पार्ट की बात करते हैं जो कि है एक lightning arrester. Lightning arrester का क्या काम होता है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट होता है हमारी पोल्स के अंदर। इसका मुख्य काम होता है दोस्तों हमारी, अगर कभी भी आकाशीय बिजली गिरती है तो उस बिजली को हमारा lightning arrester अरेस्ट कर लेता है। जैसे पुलिस क्या करती है, चोर को अरेस्ट करती है, इसी तरीके से हमारी आकाशीय बिजली को हमारा lightning arrester अरेस्ट कर लेता है और उस बिजली को अरेस्ट कर कर हमारे ग्राउंड के अंदर फ्लो कर देता है। तो यह जो पोल्स में पूरा ऊपर से नीचे तक ग्राउंड wire जो जा रहा है, इसका काम यही होता है कि जब आकाशीय बिजली गिरे, जो भी उस समय का करंट है उसे हमारे डिवाइस में नहीं जाने देना, उसे आगे हमारे सिस्टम में ना जाने देना, उसे डायरेक्ट हमारे ग्राउंड कर देना। तो आपको ये भी पता चल गया है कि आखिरकार यहाँ पे ग्राउंड wire का क्या काम है। इसके अलावा दोस्तों एक यहाँ पे transformer भी आपको लिखा हुआ दिख रहा है। ये जो transformer है इसका काम आप सभी को पता है। transformer का काम सिंपल सा है कि हमारा जो ऊपर Primary wire है, इस Primary wire में तो जैसे मैंने आपको बताया थर्टी थ्री के वी है, तैंतीस हजार वोल्टेज है। तो डायरेक्ट हम इस तैंतीस हजार वोल्टेज पे तो हमारे घर के उपकरण को नहीं चला सकते ना, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, एक transformer लगा देते हैं। ये transformer क्या कर देता है, जो भी हमारे वोल्टेज है इसको हमारे अकॉर्डिंग डाउन कर देता है। जैसे हमें अगर घर में चार सौ चालीस वोल्टेज की जरूरत है, दो सौ बीस वोल्टेज की जरूरत है, वो काम हमारा ये transformer करता है। तो जो transformer वोल्टेज को कन्वर्ट करके हमें देता है, उस वोल्टेज को ही हम secondary wire से, जो आपको यहाँ पे पार्ट्स का नाम भी दिख रहा है secondary wire, इस secondary wire से हम डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं हमारे घरों में। तो अगर आपसे इंटरव्यू में भी कभी पूछ लिया कि आखिर secondary wire का क्या काम होता है, Primary wire का क्या काम होता है, तो आपको बता देना है कि secondary wire का काम होता है हमारे जो transformer से जो आउटपुट वोल्टेज निकले उसको डिस्ट्रीब्यूट करने का काम हमारे secondary wire का होता है। इसके अलावा दोस्तों neutral wire भी आपको दिख रहा है। तो neutral wire का क्या काम है, इसका तो काम सभी को ऑलरेडी पता है, क्योंकि जो neutral wire है ये काफी ज्यादा जरूरी है कि अगर आप कभी भी सिंगल फेज से किसी उपकरण को चलाना चाहते हो, मतलब दो सौ बीस वोल्टेज से अगर घर पे उपकरण को चलाना चाहते हो, तो हमें क्या एक फेज और साथ में एक neutral की भी आवश्यकता होती है। तो वो जो neutral होता है वो neutral हमें transformer से ही मिलता है। तो यहाँ पर एक neutral wire भी आपको देखने को मिल रहा है। इसके बाद में दोस्तों हमारे दो और उपकरण बच जाते हैं, इनकी बात कर लेते हैं, क्योंकि हमने कॉपर wire ग्राउंड wire को तो समझ लिया, ये हमारे अर्थिंग देने का भी काम करता है और साथ ही साथ lightning arrester से जो ज्यादा एक्स्ट्रा करंट आया उसको भी ग्राउंड करने का काम करता है। लेकिन अब आखिरी के दो उपकरण के function की बात करें तो इसमें हो गया हमारा phone एंड केबल wire. तो इसका काम हम सभी को पता है कि हमारे घरों में जो भी हमें wire की जरूरत होती है, जैसे Phone के wire की, वाईफाई के wire की, टेलीफोन के wire की, तो इनको भी पोल्स की मदद से हैंग किया जाता है, घरों तक पहुंचाया जाता है। इसके आगे बचता है दोस्तों हमारा guy wire, इसे guy wire भी बोलते हैं, कहीं पे गे wire भी बोलते हैं। इसके अलावा कहीं पर man wire, M A N man wire भी बोलते हैं। तो ये जो सभी नाम है ना, ये इस गे wire के ही है। इसका काम क्या है, तो इसका काम है दोस्तों हमारा जो एक पोल है ना, इस पोल को हमारी एक मैकेनिकल स्ट्रेंथ देना, मतलब पोल को बैलेंस बनाए रखना कि पोल हमारा हवा तेज चले तो इधर उधर ना हो जाए, तो इसलिए इस पोल को टाइट रखने, बांध के रखने का काम करता है जमीन से, वो हमारा एक गे wire करता है, इसे guy wire भी कहा जाता है। तो अगर आपसे इंटरव्यू में पूछा जाए तो आप सिंपल सा बोल सकते हो कि पोल को एक मैकेनिकल सपोर्ट देने का काम, इस पोल को बैलेंस देने का काम हमारा गे wire करता है। दोस्तों आखिरी के अंदर मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि electrical dost चैनल के अलावा भी मैं एक और चैनल पे वीडियो बना रहा हूँ, उस चैनल का नाम है इंजीनियरिंग दोस्त। Electrical dost और इंजीनियरिंग दोस्त चैनल में फर्क यह है, electrical dost चैनल पर हम कोशिश करते हैं कि ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिकल वीडियोस को बनाया जाए, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस को शेयर किया जाए। लेकिन अगर हम इंजीनियरिंग दोस्त चैनल की बात करें तो यहाँ पर जो मेन फोकस होता है वो होता है कि जो भी स्टूडेंट कोई एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर कोई इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर अभी कॉलेज में पढ़ रहे हैं, उनके कॉन्सेप्ट को पूरी तरीके से क्लियर करना वो हम इंजीनियरिंग दोस्त चैनल पे करते हैं। तो अगर आप भी किसी एग्जाम की, इंटरव्यू की या कॉलेज में भी पढ़ रहे हैं तो आप उस चैनल को भी विजिट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो कैसा लगा प्लीज वीडियो को एक लाइक करके जरूर बताइएगा। अगर अभी भी आपको कोई सवाल इस वीडियो के प्रति इलेक्ट्रिकल जुड़ा रह जाता है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।